हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम के चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, जस्ट अभी अभी एक बहुत ही बड़ी खबर हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है। एंड खबर की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो उसका टोन हम लोग को नेगेटिव देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट वो खबर इंडिया के लिए कैसी रहेगी, इंडिया के Stock Market के लिए कैसी रहेगी, वो मतलब पॉजिटिव रहेगी या फिर नेगेटिव, तो वो सारी बातें इसी एक वीडियो में हम कवर करने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले ये रिपोर्ट किसकी सामने आते हुए देखने को मिल चुकी है, तो दोस्तों वो रिपोर्ट जस्ट अभी अभी प्रेजेंट की है world bank ने। World bank की आज बैठक थी, आप सभी लोगों को पता ही होगा। एंड world bank ने वार्न किया है ग्लोबल इकोनॉमी को could easily tip into recession in 2023। Yes, 2023 की इसी एक साल की रिपोर्ट उन्होंने निकाली है। एंड उसमें उन्होंने कहा है कि पूरे दुनिया के इकोनॉमी की बात की, उन्होंने कहा कि Recession में वो ईजिली यहाँ पे हम लोग को जाते हुए देखने को मिल सकती है। अभी इसके पीछे का कारण क्या है वो भी उन्होंने यहाँ पे बताया है। तो सबसे पहले मेजर बात उन्होंने कहा है कि मल्टीपल रेट हाइक जो सेंट्रल बैंक्स हम लोग को करते हुए देखने को मिल रही है, इसके कारण हम लोग को आराम से वो मतलब इन्फ्लेशन के साथ डील करने के लिए लगातार जो रेट हाइक्स यहाँ पे हो रहे हैं, ये बहुत ही बड़ी चिंता का विषय यहाँ पे बन चुका है। एंड अगर यही सिचुएशन अगर ऐसी ही चलती रही तो 2023 में Recession का मतलब बोलते हैं ना दौर हम लोग को ज़रूर देखने को मिल सकता है। ये world bank ने अपने रिपोर्ट में प्रेजेंट किया, आप चाहो तो उनकी रिपोर्ट्स को यहाँ पे पढ़ सकते हो। देन पॉइंट नंबर टू, अभी भी रशिया वर्सेस यूक्रेन, इसके चलते आज भी पूरी ग्लोबल इकोनॉमी में हम लोग को डिस्टर्बेंस देखने को मिल रहा है। एंड सबसे वर्स्ट पॉइंट कौन सा है, यूसी। यूसी मतलब अनसर्टेनिटी। अभी भी नहीं पता है कि आगे भविष्य में क्या होगा करके रशिया यूक्रेन को अभी हम लोग को पूरा एक साल भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड सबसे वर्स्ट पैरामीटर कौन सा है इसके चलते, क्रूड ऑयल में बनी हुई अनस्टेबिलिटी। किसी को भी नहीं पता है एग्जैक्टली यहाँ पे आगे जाके सिचुएशन क्या होने वाली है, क्या वॉर यहाँ यहीं तक मतलब सीमित रहेगा या फिर यहाँ से condition situation bad to worst हो जाएगी। एंड इसके चलते क्रूड ऑयल के ऊपर होने वाला इंपैक्ट क्या रहेगा, इसके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। बड़े-बड़े जो एजेंसियाँ रहती है, रेटिंग एजेंसियाँ रहती है, रिपोर्ट करने वाली एजेंसियाँ होती है, वो भी एग्जैक्टली डिटरमाइन ही नहीं कर पा रहे हैं कि भविष्य में क्या होगा करके, क्योंकि सिचुएशन ही अनसर्टेनिटी वाली यहाँ पे बन चुकी है। एंड क्रूड ऑयल के प्राइस इसी के चलते बहुत ही ज़्यादा हम लोग को फ्लक्चुएट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो इसीलिए ये सारी चीज़ों को अगर हम लोग कम मतलब कंबाइन करके देखें तो Recession की ओर हम लोगों को यहाँ पे ग्लोबल इकोनॉमी चलती हुई देखने को मिल रही है। ये world bank ने अपने रिपोर्ट में मेंशन किया है। देन अगर हम लोग बात करें सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे ग्लोबल Recession की बात यहाँ पे इसीलिए हो रही है क्योंकि दुनिया का सबसे ताकतवर देश इकोनॉमी के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, नंबर वन इकोनॉमी अमेरिका, वो बहुत ही ज़्यादा हम लोग को स्ट्रगल करते हुए देखने को मिल रहा है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि अमेरिका जैसे देश में इन्फ्लेशन जैसी चीज़ों मतलब बात ही होती नहीं थी, वहाँ पे ग्रोथ की ही बातें होती थी। इंटरेस्ट रेट की अगर हम लोग बात करें बहुत ही निग्लिजिबल हुआ करता था, बट अभी ये सारी चीज़ें कोविड के चलते हम लोग को देखने को मिले एंड उसके बाद रशिया वर्सेस यूक्रेन, इसके चलते वहाँ पे भी हम लोग को इन्फ्लेशन जैसी सिचुएशन हो क्रिएट होते हुए देखने को मिली थी। एंड अभी उसके साथ अगर टैकल करना ही है, उसको वापस नीचे लाना है तो रेट हाइक करना ही पड़ेगा। एंड जैसे शुरुआत में उन्होंने बोला कि रेट हाइक अगर मल्टीपल टाइम्स अगर होते रहेंगे तो डेफिनेटली अमेरिका की हालत बहुत ख़राब हो सकती है। तो डायरेक्टली उन्होंने अमेरिका का नाम तो नहीं लिया है, बट उन्होंने कहा है कि दुनिया की strongest economy, right, develop country, तो अमेरिका की ओर ही उनका इशारा देखने को मिला था। सो अमेरिका ये दुनिया के आप सभी लोगों को पता है वर्ल्ड इकोनॉमी का इंजन है, ये भी बात उन्होंने अपने रिपोर्ट में मेंशन की है। एंड वही इंजन अभी हम लोगों को स्लो होते हुए देखने को मिलेगा तो ये पूरे दुनिया के अर्थव्यवस्था को स्लो कर सकता है। तो ये सबसे बड़ी चिंता world bank ने अपने रिपोर्ट में मेंशन की है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें और कौन सी दिक्कत वाली बात है तो वो है दोस्तों चाइना। यस दोस्तों, चाइना भी सेकंड नंबर की लार्जेस्ट इकोनॉमी है, इसको हम लोग अभी भी डिनाई नहीं कर सकते, नो डाउट वो धीमे धीमे करके नीचे आ रहा है, बट अभी भी करंट सिनेरियो में उसका पोजीशन सेकंड नंबर पे ही है। एंड चाइना में भी हम लोग को बहुत ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिल रही है, मतलब अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा बनी हुई है। इसी के चलते अगर हम लोग टोटल इसका आउटकम निकाले तो 2023 ग्लोबल इकोनॉमी के लिए बहुत ही ख़राब यहाँ पे रह सकता है, ओवरऑल ग्रोथ के लिए ख़राब रह सकता है, ये world bank ने अपने रिपोर्ट में मेंशन यहाँ पे किया है। एंड इसी के चलते उन्होंने जीडीपी का भी फोरकास्टिंग किया है, मतलब पहले उन्होंने जो रिपोर्ट पेश की थी वहाँ पे दुनिया की अगर हम लोग बात करें जीडीपी का परफॉर्मेंस तीन परसेंट बताया था ग्रोथ का, वो उन्होंने रिवाइज करके अभी कर दिया है 1.7 परसेंट पूरे ग्लोबल के हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। सो इतना ख़राब परफॉर्मेंस यहाँ पे रहेगा, ये उन्होंने यहाँ पे बात की है। बट जैसे मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं कि हर एक कंट्री से रिलेटेड ये चीज़ें मैच हो करके, तो उन्होंने कंट्री वाइज भी कुछ डेटा सामने रखा है, जैसे कि आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे देखिए world bank ने प्रेडिक्ट किया है ग्लोबल ग्रोथ 1.7 परसेंट ही रहेगा just in this year. But अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये देखिए नीचे उन्होंने स्केल प्रोवाइड की है कि किसकी ग्रोथ कहाँ कहाँ तक रह सकती है। एंड ये जो एक्सट्रीमली आपको ऑरेंज देखने को मिल रहा है या फिर पीला रंग देखने को मिल रहा है, जहाँ पे बताया जा रहा है कि इन कंट्रीज़ में आप लोगों को जीडीपी या फिर ग्रोथ पाँच परसेंट के ऊपर देखने को मिल सकती है, तो वो कौन-कौन से देश है वो भी आप लोग यहाँ पे इजीली चेक यहाँ पे कर सकते हो। अभी हम लोग दुनिया की बात छोड़ देंगे, सबसे पहले हमारा फोकस तो जाएगा हमारे भारत के ऊपर। एंड आप इजीली देख सकते हो दोस्तों इंडिया इसमें इंक्लूडेड है। यस दोस्तों, इंडिया की अगर हम लोग बात करें, हमारा जो जीडीपी का मतलब या जो ग्रोथ रहने वाली है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा रहने वाली है। बट अगर आप लोग साइमल्टेनियसली बड़ी-बड़ी अर्थव्यवस्था को अगर आप चेक करोगे यहाँ पे तो बहुत ही ख़राब हालत में, मतलब अमेरिका की जो बात इनडायरेक्टली कर रहे थे ना, आप देखिए अमेरिका से रिलेटेड उन्होंने एक परसेंट के आसपास या फिर एक से दो परसेंट के आसपास जीडीपी की ग्रोथ रह सकती है, ये world bank ने अनुमान यहाँ पे दिखाया है। सो ये सबसे बड़ी चिंता, मतलब इंडिया हम लोग खुश हो जाते हैं कि यहाँ पे हमारा जो परफॉर्मेंस रहेगा वो बहुत अच्छा रहेगा, बट आपको पता ही है कि अमेरिका जिस प्रकार से चलता है वो पूरे दुनिया को कंट्रोल करके चलता है। मतलब अमेरिकन बाजार में मान लीजिए आज भाग गया ज़बरदस्त, तो क्या होगा, हमारे बाजार में भी माइट भी गैप अप हो सकता है, या फिर ज़बरदस्त गिर गया तो हमारे बाजार में भी ज़बरदस्त गिरावट हो सकती है, गैप डाउन हो सकता है। तो ये सबसे बड़ी चिंता हम लोग को देखने को मिल रही है कि हमारा बाजार तो बिल्कुल सक्षम है, ताकतवर है, बट अमेरिका के बाजार का भी ठीक होना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड उसी के साथ साथ यूरोपियन बाजार की भी अगर हम लोग बात करें तो हालत बिल्कुल ख़राब देखने को यहाँ पे मिल रही है। ये भी world bank ने अपने रिपोर्ट में मेंशन किया है। सो world bank ने ये ज़रूर कहा है कि डेवलपिंग कंट्रीज डेवलप कंट्रीज से अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा सकते हैं, क्योंकि उनमें इन्फ्लेशन के फैक्टर्स हम लोग को पहले से देखने को मिलते थे। जैसे कि इंडिया, इंडिया में कभी भी इन्फ्लेशन आपको इतना लोअर लेवल पे जाते हुए देखने को नहीं मिलेगा। पॉपुलेशन ही इतना बड़ा है कि किस किस की डिमांड आप फुलफिल करोगे। पर अमेरिका जैसे कंट्री में ये सारी चीज़ें उनको मतलब कई सालों पहले, 40-50 साल पहले उन्होंने एक्सपीरियंस की थी, अभी उसके बाद वो अभी उसको फेस कर रहे, तो दिक्कतें उनको यहाँ पे झेलनी पड़ने ही वाली है। सो ये world bank की जो रिपोर्ट है वो सामने यहाँ पे आई है एंड इसी के चलते हम लोग को दुनिया भर के जितने भी बाजार है उनमें थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस ज़रूर देखने को मिल रहा है। एंड इसी आग में थोड़ा सा और घी डालने की कोशिश की है जेपी मॉर्गन के सीईओ ने। सो जेपी मॉर्गन के सीईओ ने भी एक रिपोर्ट यहाँ पे जारी की, बिल्कुल आज ही के दिन जारी की है कि उन्होंने ये कहा है कि फेड जो रेट हाइक यहाँ पे कर रहा है ये हम लोग को माइट भी 5% के बियॉन्ड जाते हुए देखने को मिल सकता है। ये 5% मतलब क्या, फेड हाई कितना रेट हाइक करता है, 75 बेसिस पॉइंट, फिर 75 बेसिस पॉइंट, फिर 75, फिर 75, देन 50 बेसिस पॉइंट। तो इसकी जो टोटल हो रही है वो कितनी हो रही है अभी, समवेयर अराउंड चार सवा चार परसेंट के आसपास। तो यस, यही टोटल 5% तक रहने की बातें हो रही थी, मतलब उसके ऊपर फेड नहीं जाएगा वरना बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस इकोनॉमी में हो सकता है करके। बट अभी जेपी मॉर्गन के जो सीईओ है उनका ये कहना है कि फेड रेट हाइक कंटिन्यू करेगा एंड वो इतना कंटिन्यू करेगा कि 5% के भी परे निकल जाए। एंड 5% के परे निकल जाना ये बिल्कुल भी अमेरिका के बाज़ार के लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं रहेगी, जो कि इनडायरेक्टली दुनिया भर के बाज़ार के लिए अच्छी बात नहीं रहेगी। ये हम लोगों को फिलहाल तो पता यहाँ पे चल रहा है। सो देखना पड़ेगा। हालांकि ट्रांजिटरी रेट की भी अगर हम लोग बात करें, फेड ने अपने पिछले स्पीच की अगर हम लोग बात करें, एफओएमसी की बैठक की बात करें या फिर मिनट्स ऑफ मीटिंग की भी बात करें, वहाँ पे भी उन्होंने जो ट्रांजिटरी रेट था वो उन्होंने थोड़ा सा बढ़ा दिया था। हालांकि एक साथ नहीं बढ़ा सकते वरना भूकंप आ जाएगा पूरे बाजार में। बट फिलहाल जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट में ये पता चल रहा है कि 5% से ज़्यादा फेड क्या कर सकता है, रेट्स को उसके ऊपर भी लेकर जा सकता है। ये बातें फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड वैसे भी देखा गया तो एफओएमसी की जो बैठक देखने को मिली थी उनमें भी उन्होंने बोला था कि 2023 आप भूल जाइए कि रेट हाइक रुक जाएगा करके। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को मैच होते हुए देखने को मिल रही है, जो कि एक इंडिकेशन दे रहा है कि ग्लोबल इकोनॉमी हम लोग को Recession की ओर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड प्रॉब्लम ये रिपोर्ट्स किससे रिलेटेड रहता है, विदेश के बाजार से रिलेटेड रहता है। बट इसमें अननेसेसरली कौन पीस रहा है फिलहाल तो हमें दुनिया के बाजार की ज़्यादा बात नहीं कर रहे, बट हमारे इंडिया की बात करनी है। अननेसेसरली हमारे बाजार की पिटाई यहाँ पे हो रही है। मतलब इंडिया इतना अच्छा कर रहा है बट ग्लोबल इकोनॉमी हमें सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं कर रही। इसके चलते इंडियन मार्केट में मतलब बिल्कुल सुस्त परफॉर्मेंस चल रहा है। मतलब आपको बहुत सारे लोग बोर हो चुके हैं, सब सभी को पता है अभी वापस कल 18 जा सकता है, वापस नीचे आएगा 17।
उन्नीस के आसपास, फिर वापस अठारह सौ चला जाएगा एटीन थाउजेंड हंड्रेड, फिर वापस सत्रह नौ सौ आएगा। ऐसा ही करते करते पूरा एक साल चला गया। अगर आप चेक करोगे बिल्कुल फ्लैट परफॉर्मेंस बाजार में चलते हुए देखने को मिल रहा है। इसके पीछे का रीज़न क्या है? वही ग्लोबल मार्केट्स हम लोग को स्लो डाउन में जाते हुए देखने को मिले हैं। एंड world bank के हिसाब से 2023 भी ग्लोबल मार्केट ऐसा ही चलेगा, मतलब बड़े इकोनॉमी ऐसे ही चलेंगे, तो इंडियन मार्केट में भी शायद से हम लोग को इनडायरेक्टली ऐसा ही परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल सके। बट एज अ इन्वेस्टर क्या आपने इसके चलते यहाँ पे एग्जिट करने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं। मैंने लास्ट वीडियो में भी आप लोगों को बता दिया कि म्यूचुअल फंड वाले लगातार इसमें निवेश कर रहे हैं। ये बहुत ही सुनहरा मौका होता है कि बाजार जब भी फ्लैट चलता है या फिर बाजार जब भी गिरता है, वो तो और भी ज़बरदस्त बात होती है। तो हम लोगों को हमारे ही अच्छे शेयर सस्ते दाम में खरीदने को मिल जाते हैं। हालांकि रिटेल इन्वेस्टर को ये बात हजम करने के लिए टाइम लगता है, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर का कैसा होता है, जब भी स्टॉक भागते हैं, मार्केट भागता है तो उनको वो अच्छा लगता है, पोर्टफोलियो हर-, हरा होता है तभी। अरे पोर्टफोलियो हंड्रेड परसेंट हरा हो जाएगा आपका, डेफिनेटली हो जाएगा, बट आपको टाइम देना पड़ेगा। ये टेस्ट मैच है, ये मैराथन है शेयर मार्केट। मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है, यहाँ पे कछुआ जो कछुआ का रेस बोलता है, जो स्लोली स्लोली चलेगा वही बड़ा रिटर्न यहाँ पे एक्यूमुलेट कर पाएगा। तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। रिपोर्ट की बात करें दोस्तों तो इंडिया से रिलेटेड कोई भी नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, बट देखा गया तो डेवलप कंट्री से रिलेटेड जो नेगेटिव बात बोली है उसका झलक इंडिया के ऊपर भी इनडायरेक्टली आएगा। तो ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए। एंड जैसे मैंने कहा कि अगर आप इंडिया की ग्रोथ की बात करें भविष्य की, तो बहुत ही बड़ी ग्रोथ यहाँ पे रहने वाली है। तो ये जो पीरियड आप लोगों को मिल रहा है ना, जैसे लोग बोलते हैं ना कि अरे 2020 में मौका चला गया, वैसा ये भी मौका आप लोगों को बन रहा है 2022-23, ये भी फ्लैट मौका दे रहा है आप लोगों को बाजार। फिर एक बार बाजार भागने स्टार्ट करिए ना, फिर वो रुकेगा नहीं, एंड तब आप एंटर करोगे ना हायर लेवल पे, तब कहानी खत्म हो चुकी होगी। आपको सिर्फ एक ही काम करना है, ऐसे बाजार में अगर आप म्यूचुअल फंड के थ्रू भी निवेश करते, इन्वेस्टमेंट आपकी जारी रहनी चाहिए अच्छे स्टॉक में। भागेगा तब निवेश करोगे तब कोई फायदा नहीं होता है। ये ऐसे ही सिचुएशन में जो निवेश करके रख देता है ना, वही आगे जाके पैसा कमा पाता है, राइट। तो ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आप लोगों को अलग-अलग रिपोर्ट्स के वक्त भी यहाँ पे मेंशन कर चुका हूँ। सो अगेन कहना चाहूँगा, ऐसे रिपोर्ट्स के चलते इंडिया के बाज़ार को ज़्यादा कोई फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा। एंड इनफैक्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इंडिया का बाज़ार यहाँ पे फ्लैट भी रहा तो हम लोगों के लिए वो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी ही रहने वाली, ये भी फैक्टर आपको पता होना चाहिए। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप Stock Market को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।